वेल गाइस, आज हम रिव्यू और ब्रेकडाउन करने वाले हैं यहाँ पे X-Men the dark phoenix के सेकंड ट्रेलर का, और ये ट्रेलर हमें मूवी से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन और डिटेल प्रोवाइड करता है as compare to the first teaser trailer. तो यहाँ पे काफ़ी सारे एक्समैन फ्रेंचाइजी के फैंस जो है वो यही होप कर रहे हैं, क्योंकि ये लास्ट मूवी है यहाँ पे एक्समैन फ्रेंचाइजी की डिज्नी फॉक्स मर्जर से पहले, तो ये मूवी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। और इस ट्रेलर में हमें जो है इसके आसार नजर आ रहे हैं कि ये मूवी जो है फैंस को डिसअपॉइंट करने वाली बिल्कुल भी नहीं है। इस ट्रेलर के ब्रेकडाउन से यहाँ पे स्टोरी निकालने की कोशिश की जाए तो यहाँ पे एक तरीके से कहीं ना कहीं चार्ल्स एक्सेवियर और हैंक मैकॉय इस मूवी में हमें जो है फीनिक्स फोर्स को ढूंढते हुए नजर आ सकते हैं, जहां पे उनको स्पेस में कुछ अनयूजुअल एक्टिविटी होते हुए नजर आएगी और वो स्पेस शटल में जो है वहां पे चले जाएंगे अपने एक्समैन वाली टीम के साथ, जो कि हमें ट्रेलर में दिखाई भी देता है। और उसी के बाद यहाँ पे जो है फीनिक्स फोर्स वो जो है समा जाता है जीन ग्रे की बॉडी में, जिसके बाद से जो है जीन ग्रे का अपने ऊपर कंट्रोल जो है वो खोने लगता है, जैसे कि X-Men the last stand वाली मूवी में हम देख चुके हैं। लेकिन प्रोबेबली इस मूवी में हमें जो है डार्क फीनिक्स का जो एक तरीके से रोल है वो काफी ज्यादा एनहेंस्ड और इंप्रूव देखने को मिलेगा।
यहाँ पे अपने माइंड के ऊपर से कंट्रोल खो देने की वजह से
इसी का यहाँ पे फायदा उठाती है इस मूवी की मेन विलन, जिसका रोल यहाँ पे प्ले करने वाली है जेसिका चेस्टन, और जो कि कहा जा रहा है इस मूवी का जो मेन विलन है वो स्मिथ होने वाली है। और स्मिथ जो है वो कॉमिक्स में अगर कहा जाए या इस मूवी में कहा जा रहा है वो एक शेप शिफ्टर का रोल प्ले करने वाली है, जो कि जीन ग्रे के माइंड के साथ यहाँ पे मैनिपुलेशन करेगी और उनको एहसास दिलाएगी जो म्यूटेंट्स है वो उनकी पावर्स से जो है फेयर करते हैं और इसीलिए जो है वो इसे डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहे हैं। और यही बात जो है एक तरीके से जो फीनिक्स फोर्स जीन ग्रे के अंदर है उसको काफ़ी ज़्यादा खटकेगी और वो यहाँ पे म्यूटेंट्स को डिस्ट्रॉय करने की हर कोशिश करेगी। और आपने देखा भी होगा कि यहाँ पे चार्ल्स एक्सेवियर को ब्लेम कर रहे होते हैं हैंक मैकॉय की तुम्हारी ही वजह से जो है ये सब कुछ हो रहा है।
अब ये सब कहने के पीछे हैंक मैकॉय का ये मकसद हो सकता है कि कहीं ना कहीं चार्ल्स एक्सेवियर ने ही यहाँ पे फोर्स किया हो एक्समैन की टीम को जो है उनके साथ जाने के लिए स्पेस में, क्योंकि जो फीनिक्स फोर्स है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे परेशान कर रहा होगा दूर से ही, यानी कि एक तरीके का सिग्नल भेज के जीन ग्रे को, जिसकी वजह से जो है जीन ग्रे काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल फील कर रही होगी। और इसी को काउंटर करने के लिए चार्ल्स एक्सेवियर जो है पूरी एक्समैन की टीम के साथ स्पेस में पहुंच जाते हैं, जहां पे ये इंसिडेंट यहाँ पे फिर यानी कि फीनिक्स फोर्स का इन्वेजन जीन ग्रे की बॉडी में हो जाता है।
इसी की वजह से मिस्टी की डेथ हमें मूवी के आधे टाइम में ही देखने को मिल सकती है फीनिक्स फोर्स या फिर जीन ग्रे के थ्रू, जिसका एक बहुत ही बड़ा इमोशनल शॉक लगेगा यहाँ पे एक्समैन के सारे मेंबर्स को, खासतौर पर हैंक मैकॉय और चार्ल्स एक्सेवियर और यहाँ पे माइकल फ्रॉसबेंडर यानी कि magneto के ऊपर इसका एक बहुत ही बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। ट्रेलर में जो ट्रेन पलटने वाला सीन है लास्ट में वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ पे फीनिक्स फोर्स की ही मदद से वो पूरी की पूरी ट्रेन उलट देती है जीन ग्रे, और उनके साथ जो है वो स्मिथ हुई होती है जो कि म्यूटेंट्स को एक तरीके से पूरी तरीके से खत्म करना चाहती है। उस टाइम जिस टाइम पे उनको जो है एक म्यूटेंट कंट्रोल सेंटर में ले जाया जा रहा होता है, जहां पे म्यूटेंट्स पे एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं या फिर जहां पे म्यूटेंट्स को कैद रखा जाता है, और उनके गले में जो पट्टा होता है उसकी वजह से जो है वो एक तरीके से अपनी पावर्स को यूज नहीं कर सकते हैं। तो इसी का फायदा उठा के यहाँ पे स्मिथ जो है उन सारे म्यूटेंट्स को खत्म करने की कोशिश करती है। और यहाँ पे magneto कहीं ना कहीं एक प्रॉपर फाइट देने की कोशिश करते हैं स्मिथ और यहाँ पे जीन ग्रे को।
ये एक टाइप की यहाँ पे।
सिविल वॉर वाली सिचुएशन थी, जिस तरीके से हमें सिविल वॉर देखने को मिली थी यहाँ पे एवेंजर्स वर्सेस एवेंजर्स, जहाँ पे मेन विलन कोई और ही था, वैसे ही यहाँ पे Jean Grey Smith versus the rest of the mutant यानी कि एक्समेन्स के बीच में जो लड़ाई है ये सिविल वॉर टाइप की ही सिचुएशन है। और यहाँ पे बैरन जीमो का काम जो है वो स्मिथ का कैरेक्टर कर रही है। और यही देखना अब इंटरेस्टिंग होगा मूवी में कि किस तरीके से यहाँ पे जीन ग्रे को जो है स्मिथ की मैनिपुलेशन से वापस लेकर आएंगे चार्ल्स एक्सेवियर और रेस्ट ऑफ द म्यूटेंट्स। इस ट्रेलर में जिस चीज़ को सबसे ज़्यादा पसंद किया होगा लोगों ने वो magneto की एक्टिंग होगी, क्योंकि magneto के एक्सप्रेशन जो है वो इस ट्रेलर में काफ़ी ज़्यादा कमाल धमाल थे। और वहीं अगर मैं बात करूं यहाँ पे जो ट्रेडमार्क रहा है एक्समैन फ्रेंचाइज की पिछली दो मूवी से, वो है यहाँ पे क्विक सिल्वर के आइकॉनिक सीन्स। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे X-Men the dark phoenix में हमें क्विक सिल्वर का एक और आइकॉनिक सीन ज़रूर देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑब्वियसली ये लास्ट मूवी होने वाली है डिज्नी फॉक्स मर्जर से पहले इंडिपेंडेंटली एक्समैन फ्रेंचाइज की। तो होप यार क्विक सिल्वर के सीन्स को और भी ज़्यादा यहाँ पे एनहेंस किया जाएगा। इंटरेस्टिंग और एक इंपॉर्टेंट बात वो ये कि वुल्वरीन का यहाँ पे डार्क फिनिक्स में होना, ये तो हम जानते हैं कि यहाँ पे वुल्वरीन जो है वो अपने कैरेक्टर से रिटायर हो चुके हैं लोगन मूवी के बाद, लेकिन ह्यूग जैकमैन जो रोल प्ले करते हैं उन्होंने कुछ महीने पहले अपने ऑफिशियल ट्विटर और इसके अलावा Insta अकाउंट पे एक वीडियो डाला था जहां पे वो एक जिम में वर्कआउट कर रहे थे और उसके नीचे उन्होंने कैप्शन में लिखा था हैशटैग करके कैमियो। अब वो किस चीज़ का कैमियो होने वाला है, क्या वो डार्क फिनिक्स में हमें एक छोटा मोटा कैमियो देखने को मिल सकता है उनकी तरफ से, जिस तरीके से उन्होंने जो है एक्समैन द अपोकैलिप्स मूवी में दिया था एक छोटा कैमियो, जिसकी वजह से खास फर्क नहीं पड़ेगा और काफ़ी सारे फैंस जो है वो खुश भी हो जाएंगे। कंफर्म तरीके से अभी ये बात कोई भी नहीं कह सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो डार्क फिनिक्स के रीशूट्स हुए थे उसके बारे में किसी को कानो खान जो है खबर भी नहीं लगने दी गई थी और जो डिटेल्स निकलकर हमारे सामने आई थी डार्क फिनिक्स के रीशूट से रिलेटेड वो ना के बराबर थी। तो ऐसे में हमें मूवी का इंतजार करना ही होगा, क्या यहाँ पे जो है वुल्वरीन हमें इस मूवी में कैमियो अपीयरेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं या फिर नहीं। सो गाइज आपके ट्रेलर को लेके क्या थॉट्स है, आपको ये ट्रेलर कितना ज़्यादा पसंद आया और किस कैरेक्टर की एक्टिंग आपको इस ट्रेलर में पसंद आई, मुझे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को। मैं मिलता हूं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and be marvellous.